नमस्कार, मैं सोनी ओझा स्वागत करती हूं आपका INN24 news में। बढ़ते हैं आज की प्रमुख खबरों की ओर।
Chhattisgarh की राजधानी रायपुर में आज से कांग्रेस के 2 दिवसीय नव संकल्प शिविर की शुरुआत हुई है। इस शिविर में शामिल होने के लिए पहुंचे Chhattisgarh कांग्रेस प्रभारी पीएल पुनिया ने 50-50% फॉर्मूले पर कहा कि इसमें कोई दुविधा नहीं है, हमारे बहुत सारे प्रतिभाशाली नौजवान जगह लेने तैयार हैं। 50-50% ही तो है, कोई 100% तो नहीं लिया जा रहा है, इसलिए किसी को घबराने और चिंतित होने की जरूरत नहीं है। राजस्थान के उदयपुर शिविर में हुए बातों को नवसंकल्प शिविर में उपस्थित सभी कांग्रेसियों को बतलाया जाएगा। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम ने कहा कि उदयपुर में जो संकल्प लिया गया है उसे ही कांग्रेस आने वाले दिनों में प्रदेश में भी अपनाएगी। युवाओं को मौका मिलेगा। प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम ने युवाओं को तरजीह देने पर कहा कि उदयपुर में संकल्प लिया गया था कि 50 वर्ष के कम उम्र के युवाओं को पार्टी 50% टिकट पार्टी देगी, इसलिए इस बार के चुनाव में 50 वर्ष से कम उम्र के युवाओं को 50% टिकट पार्टी देगी। मोहन मरकाम ने आगे कहा कि एक परिवार से एक ही व्यक्ति को पार्टी टिकट देगी। प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम ने बताया कि 2 अक्टूबर से भारत जोड़ो अभियान की शुरुआत कांग्रेस करने वाली है। इसके तहत भारत के सभी लोगों को एक साथ जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। वहीं मोदी सरकार के 8 साल पूरे होने पर मोहन मरकाम ने निशाना साधते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने बड़े-बड़े दावे किए, लोगों को रोजगार देने की बात कही थी, लेकिन दे नहीं पाए। देश की जनता महंगाई से परेशान है, जो जश्न मना रहे हैं उनको पश्चाताप भी करना चाहिए।
राज्यसभा में जो कैंडिडेट्स का सिलेक्शन का अधिकार कांग्रेस प्रेसिडेंट को होता है, वही अधिकार का इस्तेमाल करते हुए किया था। आमतौर से दो में से एक स्थानीय रहता था, लेकिन कांग्रेस प्रेसिडेंट को किसी प्रदेश विशेष के ध्यान में रखते हुए नहीं, बल्कि पूरे हिंदुस्तान भर के ध्यान में रखते हुए डिसीजन लिया जाता है और वो इसलिए डिसीजन लिया गया। लेकिन ये मैं आश्वस्त करना चाहूँगा कि हर हालत में जो भी यहाँ पर कैंडिडेट आए हैं, जो चुन के जाएंगे, वो Chhattisgarh का ध्यान रखेंगे, Chhattisgarh के मामले उठाएंगे।
केंद्र सरकार की नाकामियां इन 8 वर्षों में जो बड़े बड़े वादे किए थे, 2014 में 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने की बात कर रहे थे, टाटा फीस हो गया। 8 सालों में 16 करोड़ लोगों को रोजगार देना था, 15 लाख देने की बात की थी, 15 लाख कहाँ गया? किसानों की आय 2022 तक दुगुना करने की बात की, किसानों का हाल पूरे देश में देख लीजिए। उसके साथ साथ आज देश की जनता महंगाई से त्रस्त है, बहुत हो गई महंगाई की मार, अब तो हम कहेंगे बस करो मोदी सरकार। आज देश की जनता, हर कोई व्यक्ति कह रहा है, तो कहीं ना कहीं महंगाई के कारण देश की जनता त्रस्त है। तो जो जश्न मना रहे हैं उनको तो पश्चाताप करना चाहिए, जो वादे करके आए थे आज देश की जनता से माफ़ी मांगनी चाहिए।